दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग किसी भी प्रकार के Interview में पूछे जाने वाले टॉप क्वेश्चन और उसके आंसर के बारे में डिस्कस करेंगे, ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाए तो आप उसका आंसर किस प्रकार से दे सकते हैं और अपना Interview आसानी से क्लियर कर सकते हैं। Video को लास्ट तक जरूर देखिए और इस चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए।
दोस्तों, Interview देने जाने से पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है। वो ये है कि आपको एक सिंपल सा ड्रेस में, फॉर्मल ड्रेस में Interview देने के लिए जाना है। सिंपल पैंट शर्ट हो, अंदर सूटिंग, अगर आपके पास लेदर का शूज़ है तो वो पहन लीजिए, एक घड़ी लगा लीजिए और सिंपल हेयर स्टाइल के साथ आपको Interview देने के लिए जाना है। ऐसा नहीं कि आप जीन्स शर्ट पहन लिए या जीन्स टी शर्ट पहन लिए या कुर्ता पैजामा पहन के चल गए, ऐसा बिल्कुल भी आपको नहीं करना है। सिंपल फॉर्मल ड्रेस में आपको Interview देने के लिए जाना है। और जब आपका Interview शुरू हो तो उस वक्त चेहरे पर हल्का स्माइल होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप मन उदास करके वहाँ पर बैठ गए, हल्का स्माइल के साथ अपना Interview दीजिए। दोस्तों, ये छोटा-छोटा चीज़ भी मायने रखता है Interview में, तो इसको इग्नोर ना करें, इस पर भी ध्यान दें। तो चलिए बढ़ते हैं अपने प्रश्न की तरफ, देखते हैं कि आपसे किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाएंगे।
दोस्तों, आपसे जो पहला क्वेश्चन पूछा जाएगा वो ये पूछा जाएगा कि आप अपने बारे में कुछ बताइए। तो दोस्तों, इसका आंसर आप इस प्रकार से दे सकते हैं कि इसमें आप अपना नाम, अपना एड्रेस और अपनी क्वालिफिकेशन बता सकते हैं और साथ ही अगर आपके पास कोई वर्क एक्सपीरियंस है तो उसे भी आप शॉर्ट में बता सकते हैं। आप अपने फैमिली बैकग्राउंड के बारे में भी शॉर्ट में बता सकते हैं। यहाँ आपको एक बात की ध्यान रखनी है कि आप जो भी बताइए वह शॉर्ट में बताइए। दोस्तों, आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आप में क्या खूबियाँ हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आप क्या-क्या अच्छा कर सकते हैं, ये आपको बतानी है। तो इस क्वेश्चन के आंसर में आप बता सकते हैं कि आप एक पॉजिटिव थिंकर हैं, आप एक क्रिएटिव पर्सन हैं, आप एक ईमानदार व्यक्ति हैं, आप किसी भी वातावरण में एडजस्ट हो सकते हैं, आप अपने हार्ड वर्क के बारे में बता सकते हैं। कुल मिला के यहाँ आपको अपनी अनुकूल क्षमता के बारे में बतानी है। दोस्तों, आपसे तीसरा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आप हमारी कंपनी में कार्य क्यों करना चाहते हैं। तो इसका आंसर आप इस प्रकार से बता सकते हैं। इसमें आपको उस कंपनी की तारीफ़ करनी है और आपको बताना है कि आपकी योग्यता उस कंपनी से मैच करती है। आप बता सकते हैं कि आपकी कंपनी एक रेपुटेटेड कंपनी इसमें जॉब करके आप और अधिक सीखना चाहते हैं और कंपनी को अपने हार्ड वर्क से कुछ अच्छा देना चाहते हैं।
जी है।
आप बता सकते हैं कि आपने सुना है कि यहाँ कार्य करने के लिए एक अच्छा माहौल है। दोस्तों, आपसे चौथा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आप हमारी कंपनी के बारे में क्या-क्या जानते हैं। दोस्तों, यह मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, यह बहुत बार अलग-अलग कंपनी के Interview में पूछा गया है, तो इसको ध्यान से समझिए कि आपको इसका आंसर किस प्रकार से देना है।
दोस्तों, इसका मतलब ये हुआ कि कंपनी यह जानना चाहती है कि आप जिस कंपनी में काम करना चाहते हैं उसके बारे में आप कितना कुछ जानते हैं। यहाँ आप बता सकते हैं कि यह एक ग्रोइंग कंपनी है, यहाँ काम करने का माहौल बहुत अच्छा है, कंपनी के वर्कर यहाँ कार्य करने से अपने आप में गर्व महसूस करते हैं। साथ ही आप इसके हेड ऑफिस के बारे में बता सकते हैं और इसकी स्थापना कब हुई ये भी आप बता सकते हैं। कंपनी के कार्य क्या-क्या हैं या जो भी इंफॉर्मेशन आपने उस कंपनी के बारे में इकट्ठा किए हैं आप उसे बता सकते हैं। अगर आप चाहें तो आप किसी भी कंपनी के इंफॉर्मेशन इकट्ठा करने के लिए गूगल का भी मदद ले सकते हैं। दोस्तों, आपसे पांचवा क्वेश्चन इस प्रकार से पूछा जा सकता है कि आप अपनी वर्तमान जॉब छोड़ के इस कंपनी में कार्य क्यों करना चाहते हैं। तो दोस्तों, इस क्वेश्चन का उत्तर देते समय ध्यान रखें कि आपको अपनी पुरानी कंपनी की बुराई भूल कर भी नहीं करनी। आप यहाँ यह कह सकते हैं कि आपको एक अच्छी बेहतर कंपनी की तलाश है, आप एक अच्छी अपॉर्चुनिटी की खोज में हैं, या आप यह कह सकते हैं कि आपको और अधिक सीखना है। आपको जो अच्छा लगे आप वहाँ कह सकते हैं, लेकिन एक बात याद रहे कि आपको पुरानी पिछली कंपनी के बारे में बिल्कुल भी किसी भी प्रकार का कोई भी बुराई नहीं करना है। तो आज के इस वीडियो में हम लोगों ने टॉप पाँच क्वेश्चन के बारे में डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग और जो बचा हुआ पाँच क्वेश्चन है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो हमारे देखने के लिए और जॉब से संबंधित और भी वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए और अपने दोस्त लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए।